प्रदेश में दो दिन में रीट परीक्षा का सफल आयोजन हुआ है। इसमें कई नजारे देखने को मिले। आइए देखते हैं क्या क्या रहा खास। राजस्थान में रीट परीक्षा सफलतापूर्वक संपन्न हुई। दो दिन में चार पारियों में हुई इस परीक्षा में पंद्रह लाख छाछठ हजार नौ सौ बानवे अभ्यर्थी ने पंजीयन कराया था। इसमें तेरह लाख पैंसठ हजार आठ सौ इकतीस राजस्थान से जुड़े रहे, जबकि दो लाख एक हजार एक सौ इकसठ अभ्यर्थी अन्य दूसरे राज्यों के शामिल रहे। वहीं राजस्थान में सबसे अधिक तीन लाख पचास हजार सात सौ तेरह अभ्यर्थी जयपुर से शामिल हुए। इस दौरान तेरह सौ छिहत्तर केंद्रों पर कड़ी सुरक्षा की गई। परीक्षा केंद्र पर इलेक्ट्रॉनिक उपकरण जैसे मोबाइल, ब्लूटूथ, कैलकुलेटर, घड़ी, चेन, अंगूठी, ईयररिंग के साथ अभ्यर्थियों को प्रवेश नहीं दिया गया। रीट में नकल रोकने के लिए प्रदेश भर के तेरह सौ छिहत्तर परीक्षा केंद्रों पर तीस हजार से ज्यादा सीसीटीवी कैमरे से निगरानी की गई, जिसकी मॉनिटरिंग शिक्षा विभाग के साथ पुलिस के अभय कमांड सेंटर को भी दी गई। वहीं परीक्षा केंद्र पर पेपर आने से लेकर पेपर जाने तक हर पल की वीडियो रिकॉर्डिंग भी कराई गई। राजस्थान में कड़े सुरक्षा इंतजाम के बीच दो दिन में रीट परीक्षा हुई। प्रदेश भर के तेरह सौ अस्सी केंद्रों पर शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन किया गया। प्रशासन ने परीक्षा से एक घंटे पहले तक ही अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र में प्रवेश दिया। वहीं इसके बाद पात्रता परीक्षा में साठ फीसदी से ज्यादा नंबर लाने वाले अभ्यर्थी अगले साल जनवरी में छियालीस हजार पांच सौ पदों पर होने वाली टीचर भर्ती प्रक्रिया में शामिल हो सकेंगे। इससे पहले शनिवार को पहले चरण की परीक्षा खत्म हुई, जिसमें नकल और पेपर लीक को रोकने के लिए पुलिस ने सेंटर्स के साथ उसके आसपास के क्षेत्र में भी कड़ी नजर रखी। आपको बता दें, रीट परीक्षा दो हज़ार बाईस के दूसरे दिन प्रदेश के कई जिलों जैसे जैसलमेर, बाड़मेर और जालौर में इंटरनेट सेवाएं भी बंद रखी गईं। सरकार ने रीट परीक्षा को लेकर व्यापक इंतजाम किए। परीक्षा के पहले दिन प्रदेश में नवासी फीसदी अभ्यर्थियों ने अपना भाग्य आजमाया।